हलो स्टुडेंट्स वेलकम बैक अगेन और माय यूटूब चैनल अल एक्जाम हैल्प स्टुडेंट आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए MSWE 001 के इंपॉर्टेंट्स कोश्चन लेकर आई हूँ जो की आपके लिए काफी यूसफुल रहने वाल है हमारी सैंडरिज पब्लिकेशन टीम जो है उन्होंने आपके लिए इंपॉर्टेंस कोश्चन त्यार करें और यह सभी इंपॉर्टेंस कोश्चन आप 100% इस पर रिले कर सकते हैं यह सारे आपके एक्जाम पैटन के अकॉर्डिंग आपका हर साल क्या एक्जाम पैटन रहता है और इस साल का क्या एक्जाम पैटन रहा है उसको एनलाइज करके सारे कोश्चन आपको यहां पर प्रिपेर करके आपका पिछले साल के कोश्चन जो है जितने भी दिये जाते ह जाते हैं उनको और आपके जो बुक्स में जितने भी इंपॉर्टेंस टॉपिक हमेशा एड़ कर दिये जाते हैं और इस बार भी जैसे आपकी बुक्स में से ही कोश्चन देवे थे इस बार जो एक्जाम आया लोगों का तो उसमें भी जो आपके इगनू स्टडी मेटीरियल उसमें से ही आपके टॉपिक्स उठा के जो है आपके आंसर में दे दिया जाते हैं तो उनी आंसर इस को मतलब जो भी टॉपिक χोते हैं उसी को हम ने याप को वी कॉश्चन्स में बहुत कर किए जितने हैं में तो अगर आपने पूरे साल स्टूद्टी नहीं भी करिए अपनी books नहीं भी देखिए तो आप इन questions को अगर prepare कर लेते हैं तो पूरा आप exam यहाँ पर crack कर सकते हैं और easily आप 70-80% यहाँ पर score कर सकते हैं अगर इन questions को आपने prepare किया हुआ है तो यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह से आपको यह दिये जाएंगे पूरा PDF आपको दिये जाएगा ते फ्रेंट पेज रहेगा आपके PDF का MSWE 001 आपका subject code है HIV AIDS का जो है यह आपका subject है stigma discrimination and Preventation solved guest paper है आपका यह दलब हमने guest paper की तरह भी prepare करें guest paper में आपके पिछले साल के paper जो है दे दिये जाते रिपीट करके पर यहाँ पर हमने books के भी study material का जो हमेशा content पूछा जाता है वहाँ के answers भी यहाँ पर add करें explain the nature of HIV और AIDS HIV और AIDS यहाँ पर एक ही होता है तो उसके बारे में आपको यहाँ पर explain करना है explanation आप खुद भी देख सकते हैं यहाँ पर पहले intro दिया हुआ है फिर आपको और भी यहाँ पर explain क्या हुआ है पैरा में divide करके आपको पूरा answer यहाँ पर बताया गया है easy language में यहाँ पर use किया हुआ है easily ताकि आपको पढ़के समझ में आ जाए book आप खोलेंगे उसमें काफी lengthy language में आपको दिया होता है lengthy होता है और काफी hard language में दिया होता है तो इसके comparison में काफी यहाँ पर easy दिया हुआ है आपको question number two है what is the stages of infection तो यहाँ पर stages के बात हो रही है अब जैसे तो stages जब भी आप से पूछी जाती है तो इसमें आपको points में बताना होता है answer और उसी points में हमने आपर बताया गया stage stage one two इस तरह से आपको पूरा क्या आपका pattern रहना चाहिए answer देने का उसको भी ध्यान में रखा हुआ है सेम यह pattern में आप जोए अपना answer लिखे इस तरह से यह सारी question answer आपको दे जाएंगे question आप देख सकते हैं यह और इसके answer आप खुछ से भी prepare कर सकते हैं और हमारा answer आप ले लेते हैं इसमें से और भी अच्छा हो जाते हैं आपके लिए question number 11 how to prevent prevention of transmission through blood and blood products important topic है how to pass HIV transmission from mother to child यह भी important topic है आपका सारे importance topic को याड़ किया हुए आपके book आप खोल के देखेंगे उसमें यह सारे topics आपको मिल जाएंगे जो कि पढ़ने में आपको वहाँ पर हाड़ लगेंगे पर यहाँ पर आप उसी चीज़ को पढ़ते हैं तो easy आपको लगेगा इस तरह से पूरे 20 कोश्चन में आपका प्रिपेर हो गया यहां पर आपकी पूरे बुक सैंड़िच पॉब्लिकेशन यहां पर लिखा हुआ है पूरी टीम के साब से क्या आपका पैटन रहता है पूरा आनेलाइस करकी पूरा आपका तियार किया गया है तो भी आपको यही कोश्चन्स आपको प्रिपेर करने इसके सिवाए और कुछ नहीं पढ़ना है आपको बट्सप नमबर यहां पर आपको दिया हुआ है किसी पर कॉंटेक करके यह आप हमसे पर्चेस करें तो थैंक यू सो मुझ स्टूडिन्स वीडियो को आद तक देखने क हम भी कर दाभर करने के वह जत्ड़ to शेंगी है अजल इसके यह हमसे आपको प्रिंफ